पुलिस की बेरिकेडिंग में खड़ी ओडी कार और आलिशान घर की दिवार पर चिपके नोटिस पर घौर कीजिए दोनों ही नखरेबाज प्रोबेशनरी आईएस पूजा खेट कर और उनके परिवार पर एक्षन की सबसे नई तस्वीड है दरसल नियम तो यूँ है कि कोई भी प्रोबेशनरी आईएस कार पर नीली लाल बत्ती नहीं लगा सकता और नीजी कार पर तो बिल्कुल नहीं पर पूजा खेट कर अपनी नीजी ओडी कार पर नीली लाल बत्ती लगा कर चल रही थी जिस पर अब पूजे पूलिस ने जांच की फाइल खोल दी है दस्तावेजों की जांच के लिए पूलिस ने कार को जब्त कर लिया है ये वही कार है जिसके लिए दो दिन पहले ही पूजा खेटकर ने 27,600 रुपे का जुर्माना भरा था इधर एक दूसरे मामले में पूजा खेटकर की मा मनोरमा दिलिप खेटकर के खिलाव भी पुलिस एक्शन में है उने की पॉश नेशनल हाउसिंग सोसाइटी में मौजूद हाई फाई बंगले की दीवार पर चिपका ये सरकारी कागस खेटकर परिवाद की परिशानी बढ़ाने वाला है मामला लाइसेंसी पिस्टॉल से किसानों को धमकाने का है जिसका वीडियो कुछ दिन पहले ही सामने आया था अब पुने पुलिस का नोटिस आया है पुछा गया है कि क्यों न पिस्टॉल का लाइसेंस रद कर दिया जाए पुने पुलिस की तरफ से मनोरमा खेड करके इस बंगले के उपर नोटिस चिपकाई जा रही है यह नोटिस इस तरीके की है कि आपका पिस्टॉल का लाइसन रद क्यों नहीं किया जाए क्योंकि मनोरमा खेड करके उपर स्थानिय किसानों को धमकाने का आरोप लगा है पिस्टॉल तान कर और इसी के चलते पुने शहर पुलिस ने यह कारवाई शुरू की है पुने के बानेर इलाके में खेड कर परिवार का ये ओम दीप नाम का बंगलो है और इसी बंगले में मनोरमा खेड कर जो है वो रहती है उन्हें पुलीस ने जब मनोरमा खेड़कर को संपर्क करने की कोशिश की तो मनोरमा खेड़कर नहीं मिली और ना ही उन्होंने पुलीस का फोन रिसीव किया किसानों को पिस्टॉल दिखाकर धमकाने का मामला पूने की मुलसी तहसील का है जहां खेड़कर परिवार की 25 एकर जमीन बताई जाती है आरोप है कि खेड़कर परिवार खरीदी गई जमीन से ज्यादा पर कबजा किये हुए है किसानों ने विरोध किया तो उन्हें पिस्टॉल दिखाकर धमकाया गया मेरे माताजी और पिताजी यहां खेटी का काम करते रहते तो उस दिन मतलब में मैना में जुन में वो खेड़े कर दिलिप खेड़े कर और मनोरामा खेड़े कर लैंड प्रिजर गाड़ी से यहां आये थे और उन्होंने मेरे माताजी और पिताजी को गाली दिया और दम दाटी किया और उन्होंने मेन करके इदर पिस्टल दिखाया और पिस्टल का धाक दिखाया दिल्चस्प है पहले पूजा खेड़कर के नखरों की स्टोरी सामने आई प्रोबेशन पीरियड में नीजी केबिन और स्टाफ की डिमांड की बात सामने आई और उसके बाद तो फरजीवारे की कहानी खुलती चली गई इसकरी में पूजा खेटकर की ओर से पेश किये गए साटिफिकेट भी सवालों में है आरोप है कि UPSC कैंडिडेट के रूप में पूजा खेटकर ने खुद को OBC नौन क्रिमिलेर बताया जबके उनके पिता दिलिप खेटकर खुद महराश्ट के क्लास वन आफिसर रहे हैं दूसरा आरोप है कि पूजा खेटकर ने खुद को दिरिश्टिहीन और मानसिक रूप से दिव्द्यांग बताया था लेकिन वो फर्राटे से और डी कार चलाती है पूजा खेटकर 2023 बैच की प्रोबेशनरी I.S. हैं सबसे बड़ा खुलासा पूजा खेटकर की ओर से U.S.C. के सामने पेश किये गए दृष्टिहीन और मानसिक इलनेस के सर्टिफिकेट से जुड़ा है U.S.C. ने 22 अप्रेल 2022 को पूजा खेटकर को जाँच के लिए दिल्ली एमस बुलाया लेकिन वो कोरोना का हवाला देकर नहीं आई इसके बाद 26 माई को दिल्ली एमस और 27 माई को सबडर जंग अस्पताल में जाँच के लिए बुलाया गया लेकिन पूजा खेटकर वहां भी नहीं पहुँची फिर एक जुलाई 2022 को दिल्ली एमस बुलाया गया लेकिन पूजा खेटकर ने आने से इंकार कर दिया आखिरकार 26 अगस्त 2022 को पूजा खेटकर दिल्ली एम्स पहुंची जहां उनकी आँखों की जाँच के लिए 2 सितंबर 2022 की तारीख दी गई लेकिन पूजा खेटकर 2 सितंबर को भी दिल्ली एम्स नहीं आई बलके दूसरी जगे कराई गई जाँच रिपोर्ट सबमिट कर दी बताया जाता है कि UPSC ने उस वक्त पूजा खेटकर की दूसरी जगे कराई गई जाँच पर आपत्ती जताई थी मामला Central Administration Tribunal यानी कैट के पास गया लेकिन बाद में उन्हें बतोर प्रोबेशनरी IAS महराष्ट कैडर में भेज दिया गया खास बात तो ये है कि उनकी पहली ज्वाइनिंग उनहीं के होम ताउन यानी पूने में कर दी गई पूजा केड़कर का IAS में सिलेक्शन होना पहले दिन से ओ शक के दाएरे में आया है IAS ही अपने देश के बहुत बड़ी उन्ची सेवाई इसके लिए लाकों लोग बैटते और बहुत कम लोग चुने जाते वहाँ चुनकर आने के लिए वह सर्वीस पाने के लिए बहुत इमानदार और सक्त लोगों की जरूरत होती है जो व्यक्ति खुद ऐसे कुछ गफला करके आया है वो administrative services में के काबिल नहीं है उन्होंने कुछ भी किया तो उनको कोई जाता फरक नहीं पड़ा वो services में बनी रही इसका मतलब साब जाहिर है कि इनके पीछे कोई ना कोई political ताकत है उनका तवादला ये कोई उनको punishment नहीं है जाहिर है प्रोवेशनरी IS के रूप में घेर जरूरी डिमान से शुरू हुआ विवाद अब फरजी वारे की files तक पहुँच चुका है जिसकी जाच की आज पूजा खेटकर के साथ ही उनके परिवार की भी मुसीबत बढ़ा सकती है झाल